बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel. आप सब कैसे उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार सी tamatar ki chutney की recipe लेके आई हूँ और इतनी मज़ेदार और आसान chutney की recipe कोई हो ही नहीं सकती जो आज मैं आपको बता रही हूँ। तो उसके लिए आपने सबसे पहले तो ये काम करना है कि मेरी वीडियो पूरी वॉच करनी है, क्योंकि छोटी सी वीडियो बहुत ही मज़ेदार सी वीडियो है, तो ताकि आप जब बनाएंगे ये tamatar ki chutney आपकी भी इतनी ही ज़बरदस्त और मज़ेदार बनेगी अगर आप मेरी पूरी वीडियो वॉच करेंगे, क्योंकि बहुत ही कम, बहुत ही कम चीज़ों के साथ बहुत ही मज़ेदार सी आज मैं चटनी की जो recipe लेके आई हूँ ना आप लोगों की, जब आप इसको एक बार बना के खाएंगे ना तो आप तो हो जाएंगे इसके दीवाने और मुझे देंगे दुआओं में दुआएं देंगे कि इतनी ईजी recipe. तो फिर चलते हैं recipe की तरफ। तो सबसे पहले हमने ले लिए हैं टमाटर, और जैसे कि अभी टमाटर का बहुत अच्छा सीज़न आया हुआ और टमाटर बहुत सस्ते भी हुए हैं, तो आज ही बना डालें ये वाली tamatar ki chutney. तो हमने लिए टमाटर जो अच्छे से इसको मैंने वॉश कर लिए हैं, ठीक है। टमाटर हमने लाल वाले लिए हैं। अब सबसे पहले मैंने क्या करना है, इसकी कटिंग कर लेना है। इसको दो दो तीन तीन पीसेस में हमने इसको कट करके जो मिक्सी के जार में पीस लेना है, ठीक है। सारे टमाटरों को हमने कट कर लेना और बहुत मिनटों में बनती है, झटपट, कोई मुश्किल ये recipe नहीं है और इतनी मज़ेदार ही बनती है ना कि आप इसको बना के एक हफ्ते तक रख के खा सकते हैं, ठीक है। अब हम इसको मिक्सी जार में पीस लेते हैं। तो अब सबसे पहले हम कढ़ाई में शामिल करेंगे कुकिंग ऑयल, और बहुत ही थोड़े से ऑयल में हम बनाएंगे इसको, ज़्यादा ऑयल हमने इसमें नहीं डालना। तो दो खाने के चमचे मैंने इसमें शामिल कर दिया कुकिंग ऑयल। ऑयल अच्छा सा गर्म हो जाएगा तो इसमें एक छोटे साइज़ की प्याज, जिसको मैंने बारीक बारीक चॉप करा है, जैसे कि ऑमलेट में हम डालते हैं वो वाली प्याज इस तरह मैंने कट करी है, वो मैंने शामिल कर दी। अच्छा, प्याज को मैंने ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना, बस थोड़ी देर, इतनी देर मैंने फ्राई करना है ताकि इसका जो कच्चापन ख़त्म हो जाए और इसका थोड़ी सी इसकी शक्ल चेंज हो जाए प्याज की, ठीक है। आप इसको बना के, इस चटनी को बना के आप फ्रिज में रखें, एक हफ्ते तक खा सकते हैं। आपका जो है, आप इसको चटनी के वो दाल चावल के साथ खाएं, चावलों के साथ खाएं, पराठे के साथ खाएं, या जो है बर्गर वगैरह अगर आप बना रहे हैं घर में, या फ्रेंच फ्राइज़ वगैरह खा रहे हैं उसके साथ खाएं, बहुत मज़े के लगते हैं। पकौड़े, समोसे, सबके साथ बहुत ही आसान सी और मज़ेदार सी चटनी है, सबके साथ बहुत मज़ेदार सी लगती है ये। तो ये देखिए प्याज का कलर हमारा चेंज हो गया था, बस हमने इतनी करनी थी। अब इसमें टमाटर जो हमने जो मिक्सी के जार में पीस लिए थे हमने वो शामिल कर दिए। बस टमाटर हमने शामिल कर दिए, वो डाल के अच्छा सा मिला लेते हैं हम इसको। और बहुत ही सादा सी आसान सी चटनी है, लेकिन खाने में जो है ना, जब आप इसको खाएंगे ना बना के तो आप कहेंगे वाकई इसमें तो कोई चीज़ें भी नहीं लगी और बन भी मिनटों में गई, इतनी मज़ेदार चटनी तो और कितनी आसान सी है। तो अब मैं इसमें शामिल करती हूँ कुटी हुई लाल मिर्च।
वन टीस्पून मैंने इसमें शामिल करी है कुटी हुई लाल मिर्च, वन टीस्पून मैं इसमें शामिल कर दूँगी नमक। बस ये हो गए हमारे मसाले। अब इसमें कोई मसाले हमने ऐड नहीं करना और बस हमने इसको जो इतनी देर पकाना है ताकि जो पानी अभी नज़र आ रहा है ना टमाटरों का, ये थोड़ा सा ड्राई हो जाए, ठीक है। बस इसको थोड़ा सा पकेगी और बिल्कुल हमारी जो चटनी रेडी हो जाएगी। देखें कितनी सिंपल सी और जो खाने में जो इतनी मज़ेदार है, जब आप इसको बना के खाएंगे ना तो आप कहेंगे कि वाकई ये तो बहुत ही ज़बरदस्त recipe है चटनी की। और जैसे कि अभी टमाटर बहुत सस्ते हुए हैं तो फटाफट आज ही जो है ना बना डालेंगे वाली चटनी, बहुत मज़े की बनती है। तो अब हमने इसको थोड़ी देर और पकाना है जब तक कि जो पानी अभी देखिए नज़र आ रहा है ना, अभी हमने इसको और पकाना है। और इसी के साथ एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं, मेरी वीडियो पहली बार वॉच कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करिएगा। मेरे चैनल पे आपको इंशाअल्लाह ताला आसान और मज़ेदार ही रेसिपीज़ आपको मिलेंगी। वो सारी रेसिपीज़ जो आप आराम से अपने घर में बना लें, वही सब चीज़ों के साथ जो घर में मौजूद होती है, क्योंकि मेरी कोशिश यही होती है कि मैं आप लोगों के साथ वही रेसिपीज़ शेयर करूँ जो आसान भी हैं और मज़ेदार भी, ताकि आप आराम से जो है इसको बना लें। तो ये देखिए हमारी चटनी जो है बहुत ही अच्छी सी जो है तकरीबन ये अभी हमने इसको थोड़ी देर और पकाना है। इसका देखिए पानी जो है तकरीबन ड्राई हो गया, तो बस अब इसको हमने थोड़ी देर और पकाना है। बस अगर आप चाहें तो ऐसे भी आप इसको जो है खा सकते हैं, लेकिन मैं अभी जो है थोड़ी देर इसको और चम्मच चलाते हुए हमने इसको पकाना है। मुश्किल से सिर्फ दस मिनट में जो है हमारी चटनी बन के तैयार हो जाती है। तो बस ये चटनी जो है ना हमारी अब ये हो चुकी है डन। तो हम इसको करते हैं डिश आउट। तो ये हम निकाल लेते हैं इसको बाउल में और देखें इसको, यकीनन आ रहा होगा आप लोगों के मुंह में पानी। जो है चटनी के दीवाने, तो मेरे कहने से एक बार ज़रूर ये वाली चटनी ज़रूर बनाइएगा। आप तो इतने दीवाने हो जाएंगे कि जब भी आप चटनी बनाएंगे यही वाली बनाएंगे, क्योंकि बनती बहुत मज़ेदार सी है और हर चीज़ के साथ दाल चावल हो या चप, चपाती हो, पराठा हो, सबके साथ सब्ज़ी हो, सबके साथ बहुत मज़े की लगती है। ये आपका सालन खाने का मूड नहीं है तो आप इस चटनी से भी यकीन जाने पेट भर के खाना खा सकते हैं, इतनी मज़ेदार बनती है। और देखें कितनी सिंपल सी और इतनी आसान सी चटनी की recipe कोई हो ही नहीं सकती, बहुत ही ज़बरदस्त बनती है। और इंशाअल्लाह ताला कल फिर हाजिर होंगी एक और recipe के साथ। जब तक के रखिएगा अपना ख्याल। अल्लाह हाफिज़।